नमस्कार दुस्तों भंडार टीवी के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम आप से बात करने वाले बोडी बिल्डिंग के बारे में और आज हम आपको बताएं के शुरुवाती बोडी बिल्डिंग टिप्स फॉर बिगिनर्स जी अगर आप बिगनर है और आप चाह रहे हैं कि अच्छी बोडी बिल्ड करना तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रही है और मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे एक अच्छी शेफ वाली मस्कुलर बोडी पा सकते हैं तो अगर आप शुरुवाती बोडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो आप मेरी इन 4 टिप्स को जरूर मानिएगा दोस्तो और इन पर काम करके ही आप बोडी बिल्डिंग करिएगा तो दोस्तो अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी लेकिन उससे पहले मैं आपको बतान चाहूंगा दोस्तो कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल भंडार टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तो तो आपको इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और आपको जल्दी ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा क्योंकि इस प्रकार की वीडियो यहाँ पर रोजाना अपडेटेड होती रहती है तो चलिए आईए मैं आपको बताता हूं बोडी विल्डिंग टिप्स फ़र बिगनर्स तो सबसे पहल दोस्तो एक वर्काउट प्लैन बनाईए नियमित्ता रेगुल लोल्टी बोडी विल्डिंग में प्रमुक चिंता का विशय है जैसे कि अगर आप बीच में एक्सराइज करना छोड़ देते हैं तो आप सारे गेंस खो देते हैं और यदि आप अपनी कसरत एक्सराइज के प्लान का पालन फॉलो करने में सक्ष्चन नहीं है तो बोडी बिल्डिंग करना मुश्किल है एक उचित कसरत एक्सराइज प्लाइन बनाओ और उसके साथ ठीके रहो कोई बहाना नहीं सिर्फ उसिफ एक्सराइज दूसरा टिप है दोस्तो प्रैक्टिस कंपाउंड एक्सराइज शुरुवात में आप सभी एक्सराइज की तरफ आकरशित हो जाओगे पर ध्यान रहे कि आप बिगनर हो शुरुवात हमेशा सिंपल एक्सराइज के साथ करें जैसे कि स्कुर्ट्स बार्बैल बेंच प्रे यह सब एक्सराइज आपकी वर्काउट प्लैन में जरूर होना चाहिए अब है दोस्तों तीसरा फ्री वेट्स का इस्तमाल करें अगर आप सोच रहें कि जिम में रखी मशीन आपको मसल्स बनाने में सहता करेगी तो माफी चाहता हूं पर आप गलत सोच रहें मेरे मित्र ड और खासकर बेगनर्स के लिए बहुत ज्यादा है डंबल्स और बारबल ही सबसे अच्छी है अगर आप बोडी विल्टिंग करना चाहते तो फ्री वेट्स का इस्तमाल करें डंबल्स में बहुत ही आपका सहयक होगा दोस्तों चौथा है रोज एक्सराइज ना करें अच्छे से आराम करें बाद में जब आपको लगे कि मेरी बॉडी अच्छी बन रही है और मैं जो है स्ट्रेंथ मेरी इंक्रीज हो रही है मैं थोड़े जो प्राब्लम्स होती है जिनके कारण जो हमारा शरीर दर्द करता है अगर मुसको सहने में पूरा-पूरा सक्षम तो आप जरूर कीजिए दोस्तों तो यह था मेरा वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आया हो तो जरूर हमारे चैनल भंडा टीवी को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार